अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to Shigri design hub. कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। तो गाइस इस video main मैं आपको बताऊंगी gradient 3D circle logo कैसे बनता है illustrator में। तो गाइस चलिए करते हैं स्टार्ट। तो गाइस हमने illustrator ओपन किया। illustrator ओपन करने के बाद अब हम लेंगे सबसे पहले एलिप्स टूल। एलिप्स टूल लेंगे। एलिप्स टूल लेने के बाद इसको शिफ्ट प्लस और प्लस लेफ़्ट क्लिक के साथ ड्रैग करना है। इसको ड्रैग कर लिया। अब हम इसकी आउटलाइन फिल करेंगे। आउटलाइन का कलर हम ले लेंगे ब्लैक। तो अब हम इसकी कॉपी लेंगे। एडिट में जाके copy, paste in front, shift plus alt plus left click के साथ इसको ड्रैग करना और इसकी कॉपी हमने एक लेनी है। तो गाइज़ हमने इसकी एक कॉपी ले ली। अब हमने control plus C, control plus F, shift के साथ, शिफ्ट लेफ़्ट क्लिक के साथ इसको ड्रैग करना है। तो गाइज़ हमने इसका कलर ऑफ किया है, फिल कलर इसका हमने ऑफ कर दिया। तो सेम वही process, control plus C, control plus F, shift left click के साथ इसको ड्रैग किया। ड्रैग करने के बाद अब हमने इसकी एक और कॉपी ले लिया। अब शिफ्ट के साथ इसको सिलेक्ट करना है। शिफ्ट के साथ इनको सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल प्लस सी और कंट्रोल प्लस एफ के साथ इसको रोटेट करना है। रोटेट करके इसकी कॉपी ले ली। तो गाइज़ अब हमने सिलेक्शन टूल से इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद हमने शेप बिल्डर टूल लेना है, जिसकी शॉर्टकट की है शिफ्ट एम। तो हमने शेप बिल्डर टूल ले लिया। तो गाइज़ लेफ़्ट क्लिक के साथ अब हम इसकी लाइंस रिमूव करेंगे। इसकी लाइन हमने रिमूव करनी है। तो गाइज़ बहुत ध्यान से आपको ये काम करना पड़ेगा। आप जूम इन करके देख सकते हैं, बहुत बारीकी से काम करना पड़ेगा। जूम इन की शॉर्टकट कीज़ है कंट्रोल प्लस। तो गाइज़ हमने अब इसकी लाइंस रिमूव कर दी हैं। तो सिलेक्शन टूल से हम सिलेक्ट करके एक्स्ट्रा पार्ट हम डिलीट कर देंगे। तो गाइज़ हम इसका एक्स्ट्रा पार्ट डिलीट कर देंगे। डिलीट करने के बाद अब हम इसको सिलेक्शन टूल से सिलेक्ट करके कलर लेंगे, ग्रेडियंट कलर लेना है। गाइज़ कलर लेने के बाद अब हम इसकी थोड़ी सी एडजस्टमेंट करेंगे।
गाइस सिलेक्शन टूल से इसको सिलेक्ट करके इसकी आउटलाइन हम रिमूव कर देंगे, आउटलाइन इसकी बंद कर देंगे। तो गाइस हमारा gradient 3D circle logo ready हो चुका है। हमारा gradient 3D circle logo ready हो चुका है। अब हम सिलेक्शन टूल से इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल प्लस जी के साथ अब हम इसको ग्रुप करके कहीं ग्रुप करेंगे, ग्रुप करके हम इसको कहीं भी मूव कर सकते हैं। I think it's looking amazing. Guys channel को करें सब्सक्राइब, बेल आइकन को करें प्रेस, वीडियो को करें like and share. Thank you so much.